आज के इस वीडियो में सवाल है, वीटो पावर क्या होता है या वीटो शक्ति क्या होती है और कितने देश के पास वीटो शक्ति है। तो आगे बढ़ते हैं। वीटो लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मैं निषेध करता हूँ, अर्थात मैं अनुमति नहीं देता या मना करने की शक्ति। यह किसी देश के अधिकारी को एक तरफा रूप से किसी कानून को रोक लेने का अधिकार देता है। विस्तार से बात करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना दूसरे विश्व युद्ध के बाद 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्य रूप से छह अंग हैं। इस छह अंगों में सचिवालय, महासभा, सुरक्षा परिषद, प्रन्यास परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है। वैसे अभी प्रन्यास परिषद का कार्य समाप्त हो चुका है। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है सुरक्षा परिषद। सुरक्षा परिषद को दुनिया का सिपाही कहा जाता है क्योंकि वैश्विक शांति तथा सुरक्षा की जिम्मेदारी इसी के पास होती है। सुरक्षा परिषद के सदस्य के पास ही यह वीटो शक्ति है। अभी यह शक्ति पांच देशों के पास है जो कि सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं। पांच अस्थायी सदस्यों में रूस, अमेरिका, चीन, ब्रिटेन, फ्रांस है। इसी पांच सदस्य के पास वीटो पावर है जो किसी प्रस्ताव को रोक सकते हैं या सीमित कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को अंग्रेजी में यूनाइटेड नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल कहा जाता है। वीटो शब्द का इतिहास की बात करें तो वीटो का इतिहास काफ़ी पुराना है। कहा जाता है कि प्राचीन रोम में चुने हुए अधिकारियों के पास खास अधिकार होता था। इस अधिकार के जरिए वे रोम सरकार के किसी भी फैसले को रोक सकते थे। तब से चला आ रहा है यह वीटो शब्द और फिर तब से ही वीटो शब्द का प्रयोग किसी प्रस्ताव या किसी फैसले और गतिविधि को रोकने के लिए होने लगा है। सबसे पहले 1946 में यूएसएसआर ने लेबनान और सीरिया से विदेशी सैनिकों को वापसी के प्रस्ताव पर वीटो किया था। यूएसएसआर को ही सोवियत संघ कहा जाता है। अब एक सवाल उठता है कि किस देश ने कितनी बार वीटो का इस्तेमाल किया है। अब तक सबसे ज़्यादा बार रूस ने वीटो का इस्तेमाल किया है। रूस ने अब तक 141 बार, अमेरिका ने तिरासी बार, ब्रिटेन ने 32 बार, फ्रांस ने 18 बार और चीन ने 15 बार वीटो का इस्तेमाल किया है।
अंत में आपको एक उदाहरण देकर समझाना चाहूँगा कि यह वीटो पावर कितना पावरफुल है और किस तरह इसका इस्तेमाल करते हैं। मुंबई आतंकी का मास्टरमाइंड को जब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने वैश्विक आतंकी घोषित करने का प्रस्ताव लाया था, तब चीन ने उसे अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल कर यह प्रस्ताव पारित होने से रोक दिया था। अब आप समझ सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के चार सदस्य के सहमति के बावजूद भी यह प्रस्ताव पारित नहीं हो सका। अगर अभी भी किसी को वीटो पावर के बारे में कंफ्यूजन रह गया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि अगली वीडियो में सही तरीके से बताया जा सके।